नमस्कार, गर्मी आ गई है, तो दही की जरूरत ज्यादा पड़ रही है, दही जमाने के लिए तबले का दूद ज्यादा अच्छा है, जो भैंसका होता है, उससे दही बहुत अच्छा बनता है, लेकिन घरेलू दूद जो भी है, जो अमूल का है या और भी कोई दूसरे पे दूद से जो, सिंपल दूद है, उससे समय दही जमाई हूँ, ये दही भी काफी अच्छा होता है, क्योंकि दही की जरूरत काफी चीजों में पड़ती है, शास बनाना है, लसी बनाना है, या इडली दोसा में डालना है, किसी भी चीज के लिए दही की जरूरत पड़ती है तो दही जमाने के लिए, मैं ले ली हूँ, यह उगला हुआ दूद है, इसको थोड़ा सावर गप्चीज में से में निकाल के ली हूँ, अब कितना भी दही जमा सकते, एक कटोड़ी, एक गिलास दूद में आप दही जमा लीजे हूँ, दही जमाना उतना ही आसान है जितना ह सिर्फ इसमें कुछ भी नहीं करना है, इसको थोड़ा से मुबरम कर लेते हैं, दूद में उबाला गया है, अब इसको दो मिनिट तक हम वलकियाज पर और बनने देते हैं, तो रसा और अच्छा से बन जाएगा, क्योंकि काफी पतला दूद है, इसमें मलाई तो नहीं बनत जाता है, जो हम रिगुलर यूज मिलाते हैं, अपुड़ी गेड़ तक इसको मुबल जाने देते हैं, हलका हलका इस पर भी मलाई आ रहा है, दही जमानी में सिर्फ एक ही बात का ध्यान रखना है, कि दूद को बहुत अच्छी तरह से गरम करना है, अगर गढ़ा दूद है तो अपने आपको बहुत ही अच्छा हो जाता है, मलाईजन के और गढ़ा हो जाता है, पर यह दूद ज्यादा गढ़ा नहीं होता है, रिगुलर दूद जो है, अभी हम गेस बन कर देंगे, थोड़ी दर इसको ठंडा हो जाने देते हैं, दही को हम कई चीजों से जमा सकते हैं, चने की डाल से भी दही को जमा सकते हैं, जब दूद गरम होके और ठंडा हो जाए, तो इसमें हम चने की डाल डाल देंगे, या इमडी डाल देते हैं थोड़ी से, या आम की खटाई डाल देते हैं, उससे भी दही जम जाती है, लेकिन हमारे पास दही है, तो सबसे करके और मैं रखती हूं इतना ठंडा करना है दूद को अपने उंगली बर्दास्त हो जाए इसमें और बहुत ज़्यादा गरम नहीं रहे और बहुत एककम ठंडा भी नहीं रहे उतना ही दूद ठंडा करना है अपने को चाहे तो आप किसी दूसरे बरतन में दूद गरम करके शिट कर दीजिए या उसी बरतन में फिर दही जमा सकते हैं एक चम्म से दही लेंगे और इसमें डाल देंगे डाल के और खलका चला दीजिए और इसको रात भरतक हम रखतेंगे पूरी रात अगर दही जमाने हैन आपको सुबह दही की जरूरत है तो अब रात में दही जमा दीजिए किमकि दही ताजी अच्छी है ताजी रोज अगर खाते हैं तो बहर में इसका छास बना लिजी तो इक आफे अच्छा उता है काफ्ही कے ल्सिया में सब इसमें होता है इसके लिए खट्टी और बासी दही नहीं खाया, ये रात की दही जमी है, इस उबह में इसका हम इस्तेमाल करेंगे, और इसको कम से कम पूरी रात में रखके और ढखके रख देते हैं, शुबह देखते हैं, कैसा हुआ है दही, देखे, दही जम गया है, और दही कितना अच्छा जमा है, सिंपन दूद का भी दही इतना ही अच्छा जमाए जा सकता है, आप भी दही बनेए गर्मी के दिनों में, और ताजा ताजा दही खाईए, कोई विदूद हो, और आपको कैसी लगे मेरी रेसिपी, आप मुझे कॉमेंट करके बताइए, कुछ सलाया सुझाव है तो, आप मुझे बताइए, मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब दीजिए, धन्यवाद,